हेलो दोस्तों, वेलकम टू डोर स्टैप एजुकेशन पॉइंट वाड़े समने एक तस्वीर है जित्थे एक परसन दे फेस ते तुसी स्माइल वेख सकते हूँ इना ने UPSC दी प्रिख्या दित्ती सीगी, प्री एक्जाम क्लियर कर लिया, मेंस भी क्लियर कर लिया, बट इंटर्वियू दे वेच रिजेक्ट होगे तो आनू सार्या नू पता लग गया होना कि कल सोणा अपरेल नू UPSC दा नतीजा कोशत कीता गया प्रिख्या माँ पास करनवाड़े सारे साथिया नू सारया ने वदाईया देतिया बट अहो जे Esperants वी हुनदे है जिना ने बहुत जादा शंगर्श कीता बट फेर वी प्रिख्या नहीं क्लियर कीती इना ने लिख्या भी होया कि इना ने 12 अटेंट्स दित्ते है जेदे विच इना ने 7 वार मेंस दी प्रिख्या दित्ती 5 इंटरव्यू दे विच अपियर होया बट फेर भी सेलेक्शन नहीं होई एंड इत्ते इना ने लिख्या होया शायद जिंदगी का दूसरा नाम ही है सो बिलकुल कदे कदाई अपने जीवन दे वेच अपने अकॉर्डिंग चीजा नहीं हों दियां बट एदा मतलब एदा नहीं हगा कि तुसी जिंदगी वेच जियोना शर्दो हमेशा उदास रहना शुरू कर दो ओ जिंदगी वी कि जित्ते सारियां चीजा तो अनू नाल सर्थों वी तुसी काफी जादा इंस्पिरेशन ले सकतियों कि दोस्तों जेकर तो अड़ी पियास्ट दी प्रिख्या नहीं क्लियर होई तुसी तेन चार अटेम्ट देते मास्टर काडर दी प्रिख्या नहीं क्लियर होई तो अड़े नाल दे साथी दी क्लियर होगी ता कोई गल नी, असी फिर तो शंगार्श करांगे, असी फिर तो मेंत करांगे, ते आवधी प्रिख्या नू क्लियर करांगे, कोई जरूरी ता नहीं हगा कि अपा सेम चीजनू फड़के बैठे रहिए ते दुखी होई जाइए, अपानू जिंदगी वेच कदे वी उदास नहीं होना चाइदा, जिन्नियावी मुश्कलां ओंदियां ने, उना दा डट के सामना करना चाइदा है, एक दो फेलियर मिलन दे नाल, अपनी जिंदगी ता नहीं खतम होन लगी, असी बहुत कोच कर सकते हैं जिंदगी दे वेच, मेरी एक दोस्त सिगी, जिनने मास्टर क प्रिख्या दित्ती ते ओदा नंबर जड़ा सगा जी ओवी लग गया, बट जे मेरी फ्रेंड बैठी रहें दी, कि नहीं जी मेरा मैदा पेपर क्लियर नी होया हुण मैं की करूंगी, ओदास हो जान्दी, डी मोटिवेटेड हो जान्दी, शंगार्ष ना कर दी, ते की उन प्रिख्या के ना चलो, एन तुसी इंजॉय करो, जर्नी नू इंजॉय करो, नतीजा पमा जोवी रवे, ते कर वीडियो पसंद आई होवे, ता लाइक दा बटन जरूर प्रेस करेओ, ते एह जियां वीडियो प्राप्त कर दे, रेंड लई, बैल आइकन प्रेस कर लेओ, चैनल नू सब्सक्राइब जरूर खर लियो, तेंक यू सो मच फर वाचिंग, गॉड ब्लस यू अल